Everyone, today we read chapter third सच्चाई पेज नंबर ट्वेंटी वन। पाठ का उद्देश्य है सच बोलने की प्रेरणा, अपनी गलती स्वीकार करना, भाषा ज्ञान बढ़ाना। एक दिन गुरुजी कक्षा में गणित पढ़ा रहे थे। उन्होंने कुछ सवाल बच्चों को हल करने के लिए दिए। सभी बच्चे सवालों को हल करने में जुट गए। उन्हीं बच्चों में एक बालक बहुत होशियार था। उसका नाम गोपाल था। उसने बहुत ही थोड़े समय में सभी सवालों को हल कर लिया और खड़े होकर बोला, गुरुजी, मैंने सभी सवाल हल कर लिए हैं। जब गुरुजी ने गोपाल की पुस्तिका जांची तो वे चकित रह गए। उसके सभी सवाल सही थे। यह देखकर गुरुजी बहुत खुश हुए। उन्होंने गोपाल की पीठ थपथपाते हुए उसकी बहुत प्रशंसा की। फिर उन्होंने सभी बच्चों को कुछ सवाल घर से हल करके लाने के लिए दिए। जैसे आप सभी को मैथमेटिक्स वाला टीचर जो होता है, वो कुछ एग्ज़ाम्पल क्लास में लगवाता है और वैसे ही सेम अभ्यास के लिए आपको घर के लिए देता है तो वैसे ही उन्होंने भी दिए। और बोले, बच्चों, यह आज का गृह कार्य है। इन सवालों को तुम्हें स्वयं हल करना है। यह सुनकर सब बच्चे खुशी खुशी घर चले गए। नेक्स्ट देखिए पेज नंबर ट्वेंटी टू। गोपाल घर आकर सवालों को हल करने लगा। माँ ने गोपाल से कहा, बेटा, पहले खाना खा लो। गोपाल ने कहा, नहीं माँ, पहले यह सवाल हल कर लूँ।
माँ ने फिर गोपाल को प्यार से समझाते हुए कहा, बेटा, पहले खाना खा लो, सवाल बाद में हल कर लेना। माँ, बस एक ही सवाल रह गया है, बाकी तो मैंने सभी सवाल हल कर लिए हैं, परंतु यह सवाल मेरी समझ में नहीं आ रहा है। गोपाल बोला, यह कहकर वह फिर सवाल हर हल करने लगा। गोपाल ने बहुत माथा पच्ची की, परंतु सवाल उसकी समझ में नहीं आया। माथा पच्ची करना मतलब होता है देर तक सोचना समझना। तो गोपाल ने बहुत देर तक सोचा समझा, पर उसकी समझ में नहीं आया। तभी उसका एक मित्र वहाँ आया। गोपाल ने मित्र की सहायता से वह सवाल हल कर लिया। अगले दिन जब गुरुजी ने सभी बच्चों की पुस्तिकाएँ जांची तो केवल गोपाल के ही सभी उत्तर सही थे। उन्होंने गोपाल को शाबाशी देते हुए कहा, बेटा गोपाल, मुझे तुम पर गर्व है। पूरी कक्षा में केवल तुम्हारे जवाब ही सही हैं। फिर उन्होंने जेब में से एक कलम निकाली और गोपाल को देते हुए कहा, बेटा, मैं तुमसे बहुत प्रसन्न हूँ और यह कलम तुम्हें पुरस्कार स्वरूप देता हूँ। नेक्स्ट देखिए ट्वेंटी थ्री पेज नंबर। गोपाल गुरुजी की बात सुनकर रोने लगा। गोपाल को रोता देखकर गुरुजी हैरान रह गए। उन्होंने पूछा, अरे बेटा, तुम रो क्यों रहे हो? गोपाल बोला, गुरुजी, मैं पुरस्कार पाने के योग्य नहीं हूँ, क्योंकि आपने सभी सवाल स्वयं हल करने के लिए कहा था। मैंने सभी सवालों के स्वयं हल निकाल लिए, परंतु एक सवाल हल नहीं कर पाया। उसे हल करने में मेरे मित्र ने मेरी सहायता की है।
गुरुजी गोपाल की बात सुनकर बहुत खुश हुए। एक छोटा सा बालक सबके सामने सच बोल रहा है और अपनी भूल स्वीकार कर रहा है। वे बोले, बेटा, यह कलम तो तुम्हें पुरस्कार स्वरूप लेनी ही होगी। पहले तुम्हें सवालों को हल करने के लिए पुरस्कार दिया जा रहा था, किंतु अब तुम्हारी सच्चाई के लिए यह पुरस्कार दिया जा रहा है। गुरुजी ने सच बोलने के लिए यह कलम गोपाल को दे दी। तो बच्चों, जानते हो यह बालक कौन था? इस बालक का पूरा नाम था गोपाल कृष्ण गोखले। यह बालक बड़ा होकर हमारे देश का महान नेता बना। महात्मा गांधी गोपाल कृष्ण गोखले को अपना गुरु मानते थे। नेक्स्ट देखिए पेज नंबर ट्वेंटी फोर। और सबसे पहले आप बताइए कि आपको इस चैप्टर से क्या सीख मिली? तो हमें इस चैप्टर से सीखने को मिला कि हमें कभी झूठ नहीं बोलना चाहिए और अपने टीचरों से हमेशा सच बोलना चाहिए, किसी भी बात को छुपाना नहीं चाहिए। आगे देखिए, आपको मीनिंग्स दी गई हैं। इन मीनिंग्स को आपको Hindi-1st की नोटबुक में राइट करना है और लर्न करना है। जैसे चकित मीन्स हैरान, गृह कार्य मीन्स घर के लिए दिया गया कार्य, सहायता, सहायता मीन्स मदद, प्रशंसा, प्रशंसा मीन्स तारीफ, स्वयं, स्वयं मीन्स अपने आप, पुरस्कार, पुरस्कार मीन्स इनाम, माथा पच्ची करना मीन्स देर तक सोचना समझना। नीचे आपको कुछ कठिन शब्द दिए गए हैं जिन्हें आप एज अ डिक्टेशन राइट कर सकते हैं, सीख सकते हैं बिना देखे लिखकर। जैसे सवाल, जुट, होशियार, पुस्तिका, जांची, चकित, थपथपाते, प्रशंसा, गृह कार्य, योग्य, सच्चाई और पुरस्कार स्वरूप।